हाँ जी दोस्तों, क्या हाल है, क्या हाल है, क्या हाल है? I hope you are all doing really really well. दोस्तों, बहुत सारे Nov'23 के स्टूडेंट्स का मैसेज आ रहा है। कुछ लोग मैसेज कर रहे हैं, सर मेरी ये हालत है, क्या मैं ग्रुप 1 कर सकता हूँ? मेरी ये हालत है, क्या मैं ग्रुप 2 कर सकता हूँ? और मेरी ये हालत है, क्या मैं दोनों के दोनों ग्रुप्स कर सकता हूँ? दोस्तों देखो, एक बात समझो, सबसे पहले ये वीडियो सबके लिए है, आप लोगों को सुनना बहुत जरूरी है, मेरी बात ध्यान से सुनना। और अगर आपको ये, आप मेरी बात से अग्री करो तो लास्ट में वीडियो को लाइक करके या कमेंट पे जरूर मेरे को बता के जाना। But what I am trying to understand now is, please listen to me very carefully. What I am trying to say is that हमारा आज अपन जून के शुरू के फर्स्ट वीक में है, या आप वीडियो देख रहे हो तो जून के सेकेंड वीक में है। तो आपके पास जून का आधा महीना, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, ये आपके पास four and half to five months है पूरे के पूरे, जिसमें आप बहुत सारी पढ़ाई कर सकते हो। अब एक सिंपल सी बात समझो, अगर आज आपका ऑफिस खत्म हो चुका है और अगर आपके पास ऑफिस का कोई भी कमिटमेंट नहीं है तो आपके पास पूरा का पूरा टाइम आपके पास है, and that time is too good. मतलब ये ऐसा नहीं है थोड़ा थोड़ा मोड़ा समय नहीं है, बहुत ज्यादा समय है जिसमें आप जो चाहो वो कर सकते हो। अगर आप दोनों ग्रुप की तैयारी करना चाहो तो इस टाइम पे आप अपने आप को बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा आप अपने आप को मेहनत करके दिन में सोलह-सोलह घंटे पढ़ाई करके आराम से आप बोथ ग्रुप भी निकाल सकते हो, चाहे कितनी भी बुरी हालत आपकी क्यों ना हो। अगर आप मेरे चैनल पे जाओगे तो आप मेरा सर्च करना, आपको एक वीडियो मिलेगा, कोशिश करूँगा लिंक डिस्क्रिप्शन में डालने की। उस वीडियो में मैंने अपनी स्टेटस बताई है कि मेरा एग्जाम के 5 महीने पहले क्या सिचुएशन था। अब बहुत सारे लोग वो सिचुएशन सुन करके पैनिक कर जाते हैं कि यार ऐसा कैसा, बट आगे चल के मेरे को रियलाइज हुआ कि अगर तुम दिन में 12 घंटे डालो ना तो तुम्हारे पास बहुत ज्यादा समय होता है और आप जो करना चाहो वो आप कर सकते हो। फर्क बस इतना पड़ जाता है कि बहुत सारे बच्चे 12 घंटे डाल पाते नहीं है या वो डालने की इच्छा नहीं रखते। तो अगर आप पढ़ने की, मेहनत करने की इच्छा नहीं रखोगे तो, तो ग्रुप 1 भी, एक ग्रुप भी मांगो वो बहुत ज्यादा हो जाता है ना। पर अगर आप पढ़ने की इच्छा रख रहे हो तो आपका एक ग्रुप हो, सेकंड ग्रुप हो, बोथ ग्रुप हो, चाहे जो भी हो, वो आप आराम से कर सकते हो। अब मैं आपसे ये कह रहा था कि अगर आपका ऑफिस है तो ऑफिस के साथ साथ आप समझो कि बोथ ग्रुप करना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है। आने वाले 10-15 दिन में अगर आपको ऑफिस की छुट्टी मिल जाए तो, तो चलो अच्छी बात है, पर अगर आपका ऑफिस उससे ज्यादा लंबा चलने वाला है और अगर उसकी, उसके आपकी पढ़ाई की भी हालत बहुत खराब है तो आपको एक ग्रुप का टारगेट करना चाहिए। और सुनो ना, एक ग्रुप पढ़ने की कोशिश करो, करके देखो, चारों सब्जेक्ट पढ़ के खत्म करो, उसके क्लासेस खत्म करो, उसकी सेल्फ स्टडी खत्म करो, आप उसके बाद अपने आप को इवैल्यूएट करो क्या मैं ग्रुप 2 पिक कर सकता हूं, क्या मैं ग्रुप 2 का एक या दो सब्जेक्ट पिक कर सकता हूं। पर अभी के लिए फिलहाल मेरा बात ये सुनो कि पढ़ाई तो शुरू करो, तुम लोगों को पढ़ना जरूरी है। आपकी क्लासेस पेंडिंग है, क्लासेस खत्म करो। क्लासेस पेंडिंग होना अपने आप में एक ब्लेसिंग होता है, तुम मानो या ना मानो। तुम अगर मेरा वीडियो देखोगे तो तुमको समझ आएगा कि क्लासेस पेंडिंग होना can be used to your advantage. अभी बहुत सारे बच्चे स्ट्रगल कर रहे होंगे, दिन में 10-12 घंटे की पढ़ाई नहीं निकलती है। आप ये कर सकते हो, 8-8 9-9 घंटे तक के अपने क्लासेस खत्म करो और क्लासेस खत्म होने के बाद 2-3 घंटे खुद से पढ़ाई कर लो, तो आपका इन इफेक्ट दिन में 12 घंटे आप पढ़ाई कर रहे हो और क्लासेस में भी जो पोर्शन में टाइम पास हो रहा है, आपको लग रहा है इरेलीवेंट है, उसको आगे बढ़ा बढ़ा के देखो तो आपका पूरा टाइम प्रॉपरली यूटिलाइज हो रहा है और पढ़ ही रहे हो ना यार, सीख ही रहे हो ना। क्लासेस पेंडिंग है तो क्या हुआ, वो चीजें आज याद तो हो रही है ना। जिन्होंने पहले पढ़ लिया आज उसको रिकलेक्ट करने के लिए वो खुद से पढ़ाई कर रहे हैं, पर आप क्लासेस कर रहे हो तो क्लासेस के साथ साथ ही आप पढ़ के भी खत्म कर सकते हो। बाकी बहुत डिटेल में मैंने इस बारे में मेरे मेरे प्लानर में बात की है, जहाँ पे मैंने बताया मेरा क्या मेरा क्या सिचुएशन था छह महीने पहले, पाँच महीने पहले। बट आप लोगों ने एक बात मैं आप लोगों को एकदम साफ साफ बता देता हूँ, पाँच महीने बहुत होते हैं। अगर आपका पोजीशन आज जितना भी खराब है, आपकी क्लासेस पेंडिंग है चलता है, आपका सेल्फ स्टडी नहीं हुआ है एकदम चलता है, आपके कुछ नोट्स पेंडिंग है सारी चीजें हो जाएगी, अमेंडमेंट नहीं किया कोई फर्क नहीं पड़ता, दो तीन चार सब्जेक्ट कुछ भी पेंडिंग है सारी चीजें आप कर लोगे। बस फर्क ये पड़ेगा अगर कम चीजें पेंडिंग है तो आठ घंटे पढ़ोगे, ज्यादा चीजें पेंडिंग है तो बारह से चौदह घंटे पढ़ोगे, बट पढ़ के सारी चीजें हो जाएगी और पाँच महीना बहुत होता है। So this video was intended to tell you this one message that you can do it only if you want to do it. If you don't want to do it, हाँ अगर आपके मन में ये है मैं थोड़ा मस्ती अभी भी करूँगा, थोड़ा मजाक अभी भी करूँगा, थोड़ा टाइम पास अभी भी करूँगा, उसके साथ साथ हो सकता है क्या, अगर पढ़ाई बहुत अच्छी स्थिति में है तो शायद हो जाएगा, पर अगर पढ़ाई की स्थिति खराब है तो फिर ये सारी चीजें त्यागनी होगी, तभी जाकर के आपको जो रिजल्ट चाहिए एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिजल्ट वो मिलेगा। बहुत सारे बच्चे ऐसे मैसेज करते हैं, सर मेरी अभी तक law की पढ़ाई हुई नहीं है, मैं बस ऊपर ऊपर से आपके ना कैटेगरी ए चैप्टर का बस रिवीजन वीडियो देखूँगा, रिवीजन वीडियो देख करके क्या मेरे को सिक्सटी के ऊपर आ जाएगा? देखो दोस्त, या तो एक्स्ट्राऑर्डिनरी मेहनत करो फिर एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिजल्ट मांगो, चलता है, पर बिना एक्स्ट्राऑर्डिनरी मेहनत के एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिजल्ट मत मांगना। अगर हालत बुरी है तो अपन पहले मेहनत करेंगे उसको सिक्सटी के लाने में, जब हमको ये लगा हाँ यार मैंने बाकी लोगों से ज्यादा मेहनत कर ली और अब मेरे को सिक्सटी प्लस इसमें बनता है, तो मांग, मांगे बिना भी आपको वो चीज मिल जाएगी, उसकी टेंशन मत लो बिल्कुल भी। तो दोस्तों आज मेहनत करने का समय है, बहुत ज्यादा फोकस करो क्वालिटी में, क्योंकि सिर्फ सीए का एग्जाम देके क्लियर नहीं करना है, सीए बनना भी अपने को, वो चीजें जो नॉलेज जो हमको जो बुक से मिल रही है, जो हमारे सब्जेक्ट से मिल रहा है, वो सारा नॉलेज हमारे दिमाग में जाना चाहिए। तो चीजें बहुत ज्यादा क्वालिटी पे फोकस करो, एकदम कंटेंट पे फोकस करो, इन डेप्थ नॉलेज लो हर चीज का और आगे बढ़ो। और एक बार आपका सिलेबस खत्म हो जाएगा ना, उसके बाद अपन रिवीजन की भी बातें कर लेंगे, पर फटाफट अपना सिलेबस खत्म करो। और ये आखिरी बार बोल रहा हूं, जो तुम चाहोगे वो होगा, बस तुम्हारे पास चाह होनी चाहिए। कमेंट पे लिख के जाओ, सिर्फ अपने लिए जोर से लिख के जाना, एकदम दिल से लिख के जाना, I will do it in November 2023, और फिर देख लेना आप करके आओगे। बस फर्क इतना है, घर में जाके पापा को नहीं बोल सकते कि आज मैं करके आया हूं। समझ रहे हो ना तुम, समझ रहे हो ना? चलो guys, jokes apart, do make sure that you are preparing well and you just keep going and you'll do it really well. I will see you in the next video. Until then, stay tuned to this channel. This is CA Shubham Singhal signing off.